आज के समय में हर किसी को कोई ना कोई बीमारी जरूर होती है और बीमारियों से बचने के लिए कई सारे लोग अलग अलग दवाईयों का इस्तिमाल भी करते हैं लेकिन पुरानी किताबों में ऐसे कई सारे तरीकों के बारे में बताया गया है, जिसके इस्तिमाल से व्यक्ति बिना दवाई खाए ही बीमारियों से सुरक्षित रह सकता है, और आज हम भी आपको एक ऐसे ही तरीके के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसे इस्तिमाल करें आप बिना कोई दवाई का सेवन करें ही अपने आपको स्वर्थ रख सकते हैं और बीमारी से बच सकते हैं आज हम आपको जिस तरीके के बारे में बताने जा रहे हैं उस तरीके को करने के लिए आपको सरसों के तेल की जरूरत पड़ेगी क्योंकि सरसों के तेल में ऐसे कई सारे गुण जो शरी की बीमारियों को दूर करके शरी को स्वर्थ बनाये रखने में पायर देमन होता हैं, बहुत से व्यक्तियों को तनाव की समस्या होती हैं, जिसके कारण वो व्यक्ति धीरे धीरे अपने आपको दूसरे लोगों दूर कर और अकेले रहने लगते हैं लेकिन ऐसा कभी नहीं करना चाहिए क्योंकि अकेले रहने की वजह से शरीर का मजोर होने लगता है और अकेले रहने की वजह से दिमाग पर काफी बुरा असर होने लगता है जिसकी वजह से बाद में शरीर में काफी सारी परेशानी होने लगती है और अगर आप तनाव से छुटकाराप पाना चाहते हैं, रात के समय अपनी नाभी में पांच बून सरसों का तेल जरूर डालिए, क्योंकि आइसा करने से व्यक्ति की तनाव की समस्या खत्म हो जाती है, आज के समय में गलत भोजन के कारण से कई सारे व्यक्तियों के शरीव म कमजोडी की समस्या हो जाती है, और कमजोडी की समस्या की वजह से व्यक्ति की हडियों में दर्द होने लगता है, लेकिन अगर आप बिना कोई दवाई खाए ही, अपने हडियों के दर्द से छुटकाराप पाना चाहते हैं, तो रात के समय अपनी नाभी में सरसों के तेल क जरूर डालिए क्योंकि सरसों के तेल में ऐसे कई सारे गुण होते हैं जो हडियों को मजबूत बनाते हैं और बार बार होने वाले दर्द को खत्म कर देते हैं